बेहन बेटियों पर बलातकार हत्यान हाली में दिल्ली में हुई सामोहिक बलातकार क्रूर हत्याने सारी युवा शक्ती को एकत्रित कर दिया युवाओं का आकरोश भूट पड़ा और लगा कि अब ऐसा अमानविय कृत्य दुबारा नहीं होगा लेकिन कुछ ही समय के बाद फिर से सामोहिक बलातकार और हत्याएं हुई है आतंकवादी हमले पिछले कई दिशकों से आतंकवादी ने समय समय पर हमारे देश को लहू लुहान किया है कश्मीर से कन्या कुमारी तक और गुजरात से आसाम तक जब की मौका मिला आतंकवादीयों ने हमें जख्म दिये पुलीस प्रशासन ने तमाम तरह के दावे किये लोगों ने विरोध प्रदर्शन और एकतांकी जहांकिया निकाली पिछली गलतियों से सीख लेकर ज्यादा चुस्त और चोकन ने रहने का आश्वासन किया परंदों आतंकवादी हमले और अत्याकार बोते ही रहे हानी में हुए हैदराबाद और बंगलोर के आतंकवादी हमले इसकी ताजी मिसाल पर पैदिनों में ऐसी घटना एक आम बात हो गई भोपाल दुरगटना विश्व की सबसे बड़ी भयंकर औध्योगिक दुरगटना अपने ही देश में हुई इस बोपाल गैस हाथसे में सोला से सत्रा हजार लोगों की जाने गई परिसर के कई किलो मीटर तक जीव श्रिष्टी का अंत हुआ इस खतरनाक जहरेले गैस के असर से कई पीडियां बरबाद हो गई और आज भी हो रही है इस भयानक नरसंहार के जिम्मेदार व्यक्ती को सरकारी समरक्षन में सही सलामत उनके देश तक पहुँचाया गया आंदुलन हुए पीडित लोगों के जखमों पर मरहम लगाने की कोशिश की गई मगर अपराधी आज भी दंडित नहीं हुए ऐसी दुरखटनाएं लगातार होती है आकरोश फूरता है लगता है कि अब की बार कुछ परिवर्तन होगा लेकिन कुछ समय के बाद सब आम हो जाता है सब लोग भूल जाते हैं याद रखते हैं तो सर्फ वे जो पीडित होते हैं जिन्हें जीवन में कभी न भरने वाले घाव मिलते हैं जिन्हें कभी न्याय नहीं मिलता ऐसी भिशन दुरखटनाओं पर पुर्ण विराम क्यों नहीं होता क्योंकि इससे पीडित होने वाले पैसे वाले रसूक वाले शक्ती-शाली-नेतागण पूंजी-पती या उच्च प्रशासिक अधिकारी नहीं होते इससे पीडित होता है वह सर्फ और सर्फ आम आदमी वही मरते हैं उनका ही हत्याकांड होता है उनके ही बहन बच्ची पर सामोहिक बलातकार होते हैं इसलिए अपनी और अपने परिवार की अपनी बहन बेटियों की सुरक्षा के लिए ब्रश्ट व्यवस्था परिवर्तन करने का बीडा आम आदमी को ही उठाना है मैं सुनिल शिंदे स्वतंतर भारत का एक आम आदमी मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है लेकिन मेरा उद्देश श्री अन्ना हजारी जी के चरित्र जैसा साफ है इसलिए अन्ना जी की सौगंद खाकर मैंने बीडा उठाया है कि भविश्य में तो ऐसी भिशन घटना ना घटे उसकी हाकिकत अध्योगिक विकास होना ही है उससे आम आदमी से लेकर गाव, शहर और देश का विकास होता है लेकिन उसके लिए जो कायदे कानून नियम है उसका पालन करे तो विकास दिरंतर रहता है ठाने बेलापूर उद्ध्योगिक शेत्र इसकी वजह से इस क्शेत्र का जन संख्य तीन सो प्रतिशत से साड़े तीन सो प्रतिशत भढ़कर नभी मुंबई का निर्मान हुआ है इसी नभी मुंबई में नोसिल लिमिटेड ये कारखाना है इस कंपनी के परिसर में पावना गाव, तुर्भे गाव है उस गाव की जन संख्या करीब 2,70,000 है ये सब सिलम बस्ती है नोसिल लिमिटेड इस कंपनी में मैं सुनिल शिंदे, स्पोर्ट्स कमेडी, सुरक्षा कमेडी में और यूनियन का सबसे अधिक मत पाकर चुन के आने वाले यूनियन का पदाधिकारी उस समय कामगार के सुरक्षा और न्याय के हक के लिए नोसिल कंपनी के प्रभंधक अधिकारियों से मैंने दो-दो हाथ किये जिसके परिणाम स्वरू नोसिल कंपनी के प्रभंधक अधिकारियों ने मुझ पर कई प्रकार के अत्याचार किये और मुझे परियावरण विरोधी काम कराने के लिए दबाव डाला गया परंतुक मेरी अंतरात्मा को ये बात कवारा नहीं थी इसी कारण मैंने नौकरी से इस्तिफादे दिया कामगारों के सुरक्षा और न्याय का संघर्ष जारी रहना चाहिए इसलिए यूनियन पधादिकारियों ने इसके खिलाफ पुलिस विभाग और संबंदित विभाग को शिकालतें की इस कमपनी में सुरक्षा और परियावरण के सभी कानूनों और नियमों का उलंगन हो रहा है जिसके कारण अबगाती मृत्यू तथा अबगात होते हैं उसके संबंदित विभाग में लिखित प्रमान नहीं होने की वज़े से कानून को जान बूज कर नजर अंदास करने से भोबाल दुरगटना से भी कई गुना भयानक दुरगटना होने का खत्रा नवी मुबई याने महराष्ट्र में गुजरात की दहज गाउं में निश्चित है इस पर मुझको यूनियन पदादिकारियों ने संबंधित विभाग में शिकायते करने के लिए मुझे आर्टी आय का साहरा लेने को कहा बाद में वही यूनियन पदादिकारी अपने वयान से पलट गए उन्होंने लिखित प्रमान दिया कि इस कमपनी में अबगाती मृत्यों और अबगात हुए ही नहीं सुरक्षा और परियावरण के सभी नियुमों का पालन पूरी इमानदारी से होता है ऐसा लिखित विवरण सभी संभंदित विभाग और पुलिस विभाग में प्रस्तुद किया गया है ये यूनियन पदादिकारीयों की ये बदली हुई मानसिक्ता को लेकर उनके क्रूर अपराद को सिद्ध करता है नोसिल लिमिटेड में अत्यांत विसफोट ज्वलनशील और जहरीले रसायन और गैसेस जैसे की असिटोन, असिटाइलीन, अमोनिया, अनिलीन, अन्बुटानोल, कार्बन डाइसलफाइड, कॉस्टिक पोटैश, कॉस्टिक सोडा, लाइक क्लोरीन, cyclohexyl amide, cyclohexyl mercaptan diesel oil, formic acid, hydrogen, hydrogen carbon solvent, hydrogen peroxide, sodium hydrosulphide, hydrochloric acid, ISO propyl alcohol, LSH, LPG, methyl isobutyl, ketone, morpholine, p-nitro-clorobenzine, sulfuric acid, tolene, xylene, इन सब रसायनों का इस्तिमाल बड़ी मात्रा में गैर कानूनी तरीके से किया जाता है, इस रसायनों और गैसों का इस्तिमाल अती उच्च दाब, अती उच्च तापमान पर किया जाता है, उसमें से ऐसी भी प्रक्रियाएं हैं कि तापमान का कंट्रोल ना होने से, जान बचाने के लिए भागने का प्रावधान है, इस उत्पादन की विश्व से बड़ी मांग बढ़ने के कारण, जहां दो प्लांट थे, वहां 14 से 15 प्लांट भीड भाड में खड़े किये गए, उनमें सुरक्षा जगा ना के बरावर है, ऐसे ही खतरनाक रसायन और गैसों का संग्रह बड़ी ही लापरवाही से भारी मात्रा में किया जाता है, इस वजह से टैंकर्स, ट्रॉलीज, कंटेनर्स, ट्रक्स, टेम्पोज, इत्यादी का आना जाना बड़ी मात्रा में होता है, उससे आपात कालिन मार्ग पर बड़ी मात्रा में जन हानी, परियावरन हानी करेगी, इसलिए इस गंभीर रुकावट की समस्या का हल ततकाल निकालनी के लिए, मैंने कई साल तक हर संभव प्रयास किये, उसके बाद जाकर कही रुकावटें हटाई गई, इसमें हाइटेंशन के टावर के 19 पूल की हाइट बढ़ाने को मैंने मजबूर किया, इस कार्य से फैक्टरी एक्ट का उलंगन होता है, इतना सब कुछ होने के बाद भी, नोसिल कमपनी प्रबंधन पर ओध्योगिक सुरक्षा और आरोग्य विभाग ने कोई भी कानुनी कारवाई नहीं की, इस संधर्ब के बारे में नभी मुंबई के पुलिस आयोक्त माननीय जावेद अहमद से मुलाकात करके, उन्हें उस जगह की दुरगटना ग्रस्त की स्थिती के बारे में फोटो दिखा कर ततकाल कारवाई करने के लिए प्रार्थना की, पुलिस विभाग और फायर ब्रिगेड विभाग मिलकर जन जागरण करेंगे ऐसे उन्होंने आश्वासन दिया। आपात कालिन समय में होने वाली दुरगटनाओं से बचने के लिए उस कमपनी में इस्तिमाल होने वाले रसायनों और गैसिस की सूची मुख्य द्वार पर लगाने के लिए संभंधित विभाग से कई बार मैंने मांग की, ताकि आपात कालिन समय पर पुलिस और फायर विभाग से उनकी मदद लेकर दुरगटना को रोका जाए। इसे ही अती जहरीले रसायनों का इस्तिमाल करते समय नोसिल कमपनी में जो अती प्रदूशित जहरीला पानी, गैसिस, केमिकल वेस्ट, आदी, हजारो लाखो टन लीटर में पैदा होता है। कानुनी तौर पर इन पर प्रक्रिया करने के लिए संयत्र कार्यरत रहने का नियम बंदन है। लेकिन इस कमपनी में जो संयत्र लगाई है वेकेवल कागजी दिखावा है। इसकी वजह से अती प्रदूशित, जहरीला पानी, गैसिस, केमिकल वेस्ट, गैर कानुनी ढंग से बड़ी मात्रा में परियावरण में छोड़ दिये जाते हैं या गार दिये जाते हैं। जो हो रहा है वह कैसे गैर कानुनी तरीके से हो रहा है। ये सिर्द करने के लिए मैंने RTI के अंतरकत जानकारी प्राप्त करने के लिए राज्य सूजना आयोग तक अपील की। तभी भी जानकारी दी नहीं गई। पुधारण के तौर पर नोसिल कंपनी को संबंधित विभाग से कितनी मात्रा में रसाइनों और गैसिस के इस्तिमाल करने की अनुमती दी है। सामने लाने के लिए महराश्ट्र प्रदोशन नियंतरन मंडल से पेट्रोलियम एंड एक्स्प्लोजिव सेफ्टी ओर्गनाजेशन इस विभाग ने और अध्योगिक सुरक्षा आरोग्य ये विभाग प्रसार माध्यमों में एक बाजु में प्रसारित करता है कि हमारा वि इस विभाग ने नौसिल कंपणी में जो सुरक्षा का आउडिट किया है उनके दस्तावेज मुझे आर्टी आई के अंतरगत उद्योगिक सुरक्षा और आरोग्य विभाग ने ये कहा कि हम सुरक्षा का आउडिट नहीं करते जबकि ये इनकी ही अधिकार क्षेत्र में आ जानकारी नहीं दी गई इसी कमपनी में हाइड्रोजन गैस का इस्तेमाल बड़ी मातरा में होता है ये विस फोटक हाइड्रोजन गैस पहले वगल के कमपनी से पाइपलाइन द्वारा आता था वह कमपनी बंद होने के कारण सिलिंडर ट्रॉली से आता है इस कंपनी को केबल 300 सिलिंडर की अनुमती होते हुए भी 6-7000 सिलिंडर को गैर कानूनी तरीके से लाया जाता है इसे विस फोटक हाइडरोजन गैस का भंदारन यानि स्टोरेज करनी की अनुमती न होते हुए भी दो महाकाई बुलेट में गैर कानूनी तरीके से भंडारन करते हैं इसकी माल वाहक ट्रॉलीज गैर कानूनी तरीके से आवागमन करती है सारवजनिक जगह पर बड़ी मात्रा में खड़ा करके भयंकर दुरगटना को न्योता दे रही है कई बार ये विसफोटक हाइड्रोजन गैस की गाडियां सारवजनिक रस्ते पर लाववारिस खड़े रहते हैं जहां पर चाय और पान वीडी की दुकाने कई हैं जिनसे जट से आग पकड़के बड़ा धमा का अटल है फिर देड़के बड़र टुकाने का अटल है आगाए तो आगाए तुम्हें लिटाए का है कि सद्दिया हाइडोजन सा नी चे लेका है आसा दीला है पत्रवर वगा तुम्हें पत्रवर करता सा किला है अपनी पर पर अनियम तोडून कंपणी अपनी अफगात, अफगात ने अफगात तीओ आणि अफगात, अफगात। पुलिस महखमें और इससे संभंधित सारे सरकारी महंकों को कई बार सबूतों के साथ, कई माध्यमों से शिकायत की आठीजु प्रली टू प्राइड प्यार्ण है. अतियंत जहरेले रसायन दुरगटना के दौरान जमीन में न जाएं इसके लिए बंडारण करते समय बड़ी सावधानी बरतनी के लिए कानूनी बंधन नियम है इसके तहट बांध का प्रावधान करना नियम है समय समय पर उसकी मरमत करना भी कानूनी नियम है ताकि परियावरन का पिनाश जीव श्रिष्टी का अंतना हो नोसिल कमपनी में अत्यंत जहरिले एनिलीन रसाइन का इस्तिमाल गैर कानूनी तरीके से बड़ी मात्रा में होता है जिसके गुण धर्म इतने खतरनाक है कि इस जहरिले रसाइन की कुछ बूंद भी मनुष्य के शरीर पर घुश जाए तो मनुष्य का शरीर का आक्सिजन का स्तर तुरंत कम हो जाता है जिससे मनुष्य की मौत हो जाती है इस अत्यंत जहरीले एनिलीन रसायन का भंडारन को बड़ी सावधानी से बरतनी चाहिए पर ऐसा होते हुए भी अत्यांत जहरीले एनिलीन रसायन स्टोरेज टैंग के बॉटम फ्लंच के नट बोल्ट्स जन लगे हुए होने पर भी उसकी मरमत में पूरी लापरवाही बरती गई जिसके कारण एक दिन उसके नट बोल्ट तूट गए और अती जहरीले चाले स्टन एनिलीन रसायन जमीन पर बह गया और नीचे बांध की मरमत कई सालों से न होने के कारण अती जहरीला चाले स्टन एनिलीन रसायन जमीन में जाने के कारण भयंकर परियावरन हानी तो हुई ही और इससे आसपास के ग्रामिन इलाकों के बोर वेल कुए का पानी जहरीला हो जाने के कारण वहां बड़ी जान हानी होने का खत्रा मढरा रहा है इस घडीवी घटना को लेकर नौसिल कमपनी के प्रभंदकों ने दुरगटना दिखा कर बीमा कमपनी से 8 लाक रुपे लिए मैंने सभी संबंदित विभाग, संबंदित आरुग्य विभाग, संबंदित जिलाधिकारी, संबंदित मंत्री को शिकायत करके कारवाई करने की मांग की और इस दुरखटना के लिए गाउ में जन जागरित करने की मांग की थी इसके बाद भी किसी ने मेरी इस अती समवेदन शील शिकायत पर ध्यान नहीं दिया और मेरे द्वारा चलाय जा रहे जन जागरन कारियों को बंद करने के लिए उन्होंने मुझको बहुत प्रताडित किया इस भेंकर घटना के शिकायतों पर महराश्ट्र प्रदूशन नियंत्रन मंदल विभाग से पहली बार जवाब आया मेरी शिकायत वस्तू स्थिती में आधारित नहीं इस भेंकर घटना क्रम की जाच कैसी की उसके दस्तावेश की मांग मैंने आटी आई अंतरगत राज्य सूचना आयोग तक अपील करने के बावजूद भी महराश्ट्र प्रदूशन नियंत्रन मंदल विभाग ने जानकारी नहीं दी उसके बाद मैंने पुनह बार बार कई बार शिकायत करने पर महराश्ट्र प्रदूशन नियंत्रन मंदल विभाग ने कहा कि ये भयंकर घटना महराश्ट्र प्रदूशन नियंतरन मंडल विभाग के अंतरगत नहीं आती और भी किये गए मेरे शिकायतों पर रासाइनी कारखानों में एकाद बार रासाइन जमीन में तो जाता ही है और ये विशे पौध्योगिक सुरक्षा और आरोग्य विभाग के अंतरगत आता है इसलिए उस विभाग से संपर्क करें इसी कमपनी में कारबन डाइस सल्फाइड याने CS2 जो रासाइन वातावरन में आते ही जट से आग पकड़ के बड़ा धमाका करता है ये कारबन डाइस सल्फाइड जिसके भंडारन के लिए 50% कारबन डाइस सल्फाइड और 50% पानी ही भंडारन का सुरक्षित तरीका है पर ये लोग ज्यादा रसाइन भंडारन करने के चकर में मान्य तरीके से कई गुना ज्यादा भंडारन करने के कारण टैंक में ज्यादा दबाव बढ़ने की वजह से बड़ा धमाका हो गया जिसके कारण उस महाकाई टैंक का निचला हिस्सा जमीन से उखड कर बुरी तरह से तितर बितर हो गया भगवान की दया से ये धमाका आग में परिवर्थित नहीं हुआ नहीं तो प्लांट में मौझूद अभीद रसाइन और गैस के भंडार में आग पकड़ता जिससे भ्यानक प्रान घाती अतीज जहरीला गैस बहुत ही बड़ी मात्रा में बैदा होती कंजेस्टिट प्लांट और मौझूद आपात का लेन रुकावटें इस घटना को इतना भयंकर बना देती ही इससे भूपाल दुरगटना से भी बहुत भयंकर दुरगटना करती थी जिससे दो से तीन लाक मनुश्यों की हानी होती पात से छे लाक मनुश्य बाधीत होते संपून नवी मुंबई में मौत का मनजर होता भूपाल घटना से हम कुछ सबक नहीं सीखे वापस दुनिया का सबसे बड़ा नरसंहार सभी माध्यमों से इस घटना को हत्याकांड का करार देते इनके गुनेगार को सजा दो फासी दो ऐसा हाक्रोश का आंदोलन चलता था ऐसी घटना ना घटे इसलिए एक आम आदमी आवाज उठा रहा था पुलीस प्रशासन राजनेता के दरवाजे कई सालों से खटखटा रहा था लेकिन कोई उसके उपर धिहान नहीं दिया इसको लेकर मीडिया वाले टी आर पी बढ़ाने का काम करते थे नोसिल कंपनी के यूनियन पदाधिकारियों ने लिखित साक्ष दिया था इस कंपनी में सुरक्षा और परियाबरन के सभी नियमों का बड़ी ही कलाई से पालन होता है जो दुरघटना हुई वह एक मानवी भूल थी उससे कंपनी को बड़ा ही नुकसान हुआ ऐसा दिखा कर ये कंपनी कामगार को कोई भी मुआबजा नहीं देती परिसर के नागरिकों को कोई मुआबजा नहीं मिलता ये यूनियन पदाधिकारी और नौसिल कंपनी के प्रबंधक ने मिलके जो क्रूर साज़िश की थी वह साज़िश कामगार तक पहुँचने के लिए मैंने कई मिवेदल पत्र रेजिस्टर पोस्ट से भेजे थे उन रेजिस्टर पोस्ट को यूनियन पदाधिकारी ने और नौसिल कंपनी के प्रबंधक ने स्विकार नहीं किये इसी मनसुबे को लेकर मैंने यूनियून के वाइस प्रेसिडेंट श्री शिवाजी राठोड से मुलाकात करके उनसे प्रार्थना की कर मासट काम दंदा साले में अपने स्यल्चा ग्रेसिजर ऊंगलत हुएन में तुम उससे कह आनहेती और कोंवे संपदित आया चाहर कि आदे हो सारणसे हम gewgen a Nhın आफनों नोरोगे चीज बीХट Eddy कोधने आजने आफन से आप वी क्यानी आफन दोश अपने लाशने वीनकोस कर दों शन्या अऩर्ब्दैन स्टेन आफनों हें आफति कुर्ष्यन का ने यह तो करने के लिए मैंने प्रेस कॉंफरेंस लेकर इसके खिलाफ आवाज़। प्रेस के लिए कर रहा हूं। मैं नौ सो मराठी कामगार के पेट पर पैर मार रहा हूं। इसके बाद नौ सिल कंपनी के प्रबंधन ने मुझे लोटीस भेजा। कि तुमने प्रेस कॉंफरेंस में जो बातें फैलाई है वह सब गलत है। और ये तुमसे गलती हो गई है। माफी नामा साथ दिन के अंदर लिख कर दो नहीं तो तुम्हारे ऊपर दस करोड का माहन हानी दावा करेंगे। यूनियन के पदधिकारियों ने कामगारों को चेतावनी दी कि मेरे संपर्क में जो रहेगा उसे नौकरी से बरखास्त किया जाएगा। इसके बाद मैंने कामगार और समाज में दक्षता, सतरकता, उपाई योजना करने के लिए दो महिने पहले संबंधित विभाग से कानूनी अनुमती की मांग करके महत्वपूर्ण अवसर पर कई बार जन जागरन अभियान करने का प्रयास किया। राश्ट्रिय सुरक्षा दिन के अवसर पर मैंने कमपनी के परिसर में बैनर्स लगाए। तो वो बैनर्स लोगों को दिखाई न दे। इसलिए नो सिल कमपनी के प्रभंधक ने उधर टैंकर्स लगाने को कहा। जबकि आपात कालीन मार्ग पर टैंकर्स कंटेनर ट्रॉली के रुकावटे की गंभीर समस्या रहते हुए भी। मुझे धंकाया गया और मेरे बैनर्स निकाले गए। विश्व परियाबरण दिन के अफसर पर मैंने कमपनी के परिसर में बैनर्स पत्रक लगाए। तो नोसिल कमपनी के प्रभंधक श्रीमान चक्रवर्ती ने मेरे लगाए हुए पत्रक भाड़े। मुझे मारने की धंकी दी। मैंने पुलिस या मुनिसिपालिटी को बुलाने की बात उठाई तब ही भी। मेरे बैनर्स पहाड़के कमपनी के अंदर लेके गए। बोपाल दुरगटना से भी भिशन दूसरी दुरगटना नभी मुंबई में ना हो इसलिए समाज में दक्षता सतरकता उपाय यूजना करने के लिए मैंने अपने देश का स्वतन तरदिन 15 अगस्त के अवसर पर गाउं के चौराहे पर बैनर्स लगाए उन बैनर्स पर अपने देश का तिरंगा था नौसिल कमपनी के बारे में कुछ भी नहीं था जबकि उस बैनर्स पर अपने देश का तिरंगा रहते हुए भी वह बैनर्स नौसिल कंपनी के प्रबंदकों ने थाड़ा अपना तिरंगा का अपमान किया इस नौसिल कंपनी के प्रबंदकों का संगीन अपराद के बारे में मैंने शिकायत करने के लिए तुर्बे पुलिस थाने में गया तो मैं 15 अगस्त पर जन जागरिती कर रहा हूँ इसलिए मुझे 24 घंटे तक पुलिस कस्टडी में रखा गया कौन बचाएगा मेरे देश को ये शीर्शक को डाल कर वैसे बैनर्स लगा कर 22 अगस्त को मैंने गाउ के चौराहे पर जन जागरिती का आयोजन किया तो उस वक्त कई सारे पुलिस अधिकारी पुलिस कर्मचारी वहां पर आये और वहां जमा लोगों को भगाया और मेरे लगाए बैनर्स को निकालने के लिए नौसिल प्रबंधक को साथ दिया तो पुलिस कर्णा पर अधिकारी पुलिस अंतर अधिकार पुलिस अंतर आधिकारी वहां जादा शावाओं वहां के दुरगटना ग्रस्त स्थिती के सभी दस्तावेश को लेकर मैं नवी मुंबई पुलीस आयुक्त को मिला तो उन्होंने मुझे आश्वशित किया कि पुलीस विभाग और फायर विभाग मिलकर जन जागरिती करेंगे इस बात को लेकर मैंने गाओ के चौराहे पर बैनर लगाया इस बैनर को भी नौसिल कमपनी के प्रबंधकों ने भाड़ कर निकाला कई कमपनी के बजह से नभी मुंबई के लोगों का आरोग्य दोके में हैं क्यूंकि प्रदूशन विभाग इस पर कारवाई नहीं कर रहा है ये न्यूस एक जागरुप पत्रकार ने न्यूस पेपर में प्रसिद्ध की थी इसमें नोसिल कमपनी का भी नाम था इस न्यूस पेपर के कटिंग को लेकर किसके पेट पर लात ना आएं किसी की जानी न जाएं परियावरन का विनाश न हो इसलिए परिसर के नागरी को लेकर अन्ना जी को मिलकर इस बात पर जनहित याची का धर्ज करने के लिए मैंने बैनर गाउं के चौराहे पर लगाया पर वह बैनर भी नौसिल के प्रबंधकों ने थाड़ा मैंने वापस प्रेस कॉन्फरेंस बुलाई जिसमें 40 से 50 पत्रकार मौजूद थे उधर पता चला कि नो सिल कमपनी के प्रबंदकों ने उन पत्रकारों पर भी मान हानी का नोटिस भेज कर धमकाया था इसलिए जो बहनकर परिस्थिती पर आवाज उठनी थी बहद दब गई पत्रकारों ने ऐसी मामूली धमकी के आगे घुटने नहीं टेकनी चाहिए थे इससे ये भी लगता है कि पत्रकारों को भी ब्रश्ट किया गया मैंने 26.11.2010 को डेडली प्रिशराइज हाइडरूजन गैस के ट्रॉली नंबर MHO4H1833 के ड्राइबर के पास डेडली प्रिशराइज हाइडरूजन गैस का ट्रांसपोर्ट करने का संबंदित विभाग का लाइसेंज नहीं था उसी जगह पर कई सारी विसफोटक गैसे रसाइनो टैंकर्स ट्रॉली बड़ी ही मातरा में थी इस गैर कानोनी बात को लेकर मैंने एक शुन्य शुन्य पर फोन करके शिकायत की किसी ने इस पर कारवाही न करने पर ड्रैवर को लेकर तुर्भे पुलिस टेशन में जाकर इस बात पर फायार दर्च करने की मांग की मेरी फायार दर्च करने के लिए मैंने नभी मुंबई के पुलिस आयुक्त के दरवाजे खट-कटाए उन्होंने भी FIR दर्ज करने की मान को जान पूच कर नजर अंदास किया वही पुलिस आयोक्त ने आतंकवादी हमले के बारे में नभी मुंबई में जन जागरती का आयोजन किया उस वक्त मैंने टैंकर्ज के ड्रैवर्स बनकर आतंकवादी अपने देश पर हमला करने के फिराक में हैं आतंकवादी हमले के मानसिक्ता को लेकर सारवजनिक जगह पर विसफोटक गैसे रसायनों के टैंकर्स ट्रॉली से बड़ी ही मात्रा में गैर कानोनी खड़ा रहना देश विद्रोही कृत्य को न्योता देना है इस बात का 26.11.2010 का F.I.R. दर्ज करने की मांग फिर से उठाई तब ही भी मेरी F.I.R. दर्ज नहीं की गई इसे लेकर नीचे के स्थर से अपने देश के सर्वुच माननिय राष्ट्रपती महुदे तक सभी सबुतों के साथ कई बार कई माध्यमों से शिकायते की लेकिन 26.11.2010 का F.I.R. दर्ज नहीं किया गया जो की F.I.R. दर्ज करके लेना स्वतंतर भारत में एक आम आदमी का संविधानिक अधिकार है मेरी आवास को बंद करने के लिए नौसिल कंपनी की प्रभंदक अधिकारी श्री आर एम देशाई ने कॉंट्रेक्टरों को बुला कर एक मीटिंग की जिसमें मुझपर प्राण घातक हमला करने की साज़िश रची इस साज़िश में यूनियन पदादिकारी भी शामिल होकर मेरी कामगार तक ये बात आने की तड़फडाहट को लेकर निवेदन को स्विकार करने के लिए मुझे कंपनी के पास बुला कर मुझपर प्राण घातक हमला किया इस हमले के दरमियान मैंने मेरी जान बचाने के लिए पुलिस आयुक्त के मोबाइल पर फोन किया था लेकिन मैं व्यस्त हूँ ऐसा बोलकर उन्होंने फोन कट कर दिया और मुझे कोई मदद नहीं मिली जिससे मुझपर गंभीर मारहान होकर पांच से छे दिन अस्पताल में एडमिट होना पड़ा जो सारवजनिक जगह पर विसफोटक गैसेज, रसायनों के टैंकर्स, ट्रॉलीज, बड़ी मात्रा में खड़े रहते हैं उन विसफोटक रसायनों गैसेज के गुण धर्म कितने खतरनाक विनाशकारी है वो मैं जानता हूँ इसलिए पुलिस विभाग ने मुझपर चैप्टर केस दर्ज करने का शड़ियंतर गिया और ये कहकर दर्ज किया कि मैं कुरूर कृत्य करके बड़ी जीवानी करके नोसिल कमपनी को बदनाम कर सकता हूँ जो आदमी कामगार, कामगार समाज के प्रती, जी जान से लगाव रखता है उनके सुरक्षा के लिए सब कुछ दाव पर लगाता है उसे ही जिम्मेदार पकड़ने के लिए और जिन उद्योगपती के गैर कानूनी कुरूर कृत्य को छुपाने के लिए उसे ही दोशी ठहराने की ब्रश्ट पुलीस विभाग की गिनोनी साजिश है यदि देश विद्रोही कुरूर कृत्य होकर सुरक्षा पर्यावरण के सभी नियमों का उलंगन होकर लापरवाही बरतने की मानसिक्ता रहने से उधर बड़ी दुरगटना होकर जीवानी हुई तो मुझे जिम्मेदार पकड़ा जाएगा इस पुलीस विभाग की कुरूर साजिश से मुझ पर आत्मात्या करने की नौबत आएगी मैंने वापस नीचे के स्तर से अपने देश के सर्वोच माननिय राष्ट्रपती महोदया तक सभी सबुतों के साथ कई बार कई माध्यमों से शिकायते की इसके बाद जाके कारवाई का नाटक करने के लिए DCP श्री दुधी जी ने 31 मई 2012 को तुर्भे पुलिस थाने में संबंदित विभाग के अधिकारियों की बैठक ली उसमें कई गैर कानूनी कृत्ति के बारे में मेरी शिकायते रहते हुए भी केबल हाइड्रोजन गैस के गैर कानूनी कृत्ति के मुद्धे पर पेट्रोलियम एंड एक्स्प्लोजिव सेफटी और्गनाजेशन इस विभाग ने दिनांक 23 मार्च 2012 पुलिस विभाग को जो लिखित जानकारी दी थी उसके अनुसार नोसिल कंपनी में लगातार गैर कानूनी डेडली प्रेशराइज हाइड्रोजन क्लोरीन गैस का भंडारन और इस्तिमाल वह आवागमन बड़ी मातरा में हो रहा है इसकी बहुत लोगों से शिकायते आई हैं इसके दस्तावेज लेकर 31 माई 2012 को F.I.R. दर्च की गई इस F.I.R. में जो डेडली प्रेशराइज हाइड्रोजन गैस के भंडारन इस्तिमाल वह आवागमन गहर कानूनी है उस कृति से Factory Act, Fire Act, MRTP Act, Pollution Act और कई Act का उल्लंगन होने के बाद भी उस विभाग के अधिकारी मौजूद होकर भी खाली Explosive Act का उल्लंगन होता है ऐसा दिखाकर मामूली धाराएं लगाकर F.I.R. में मुझे फर्यादी न रखके पुलिस विभाग के कोई पुलिस को फर्यादी रखकर कारवाई का नाटक किया गया 29 मई 2012 का F.I.R. दर्च करने के बाद तो पहले से भी कई कई गुना ज्यादा गैर कानूनी कृत्य को बढ़ावा दिया गया इस संधर्भ में मैंने नीचे के स्तर से अपने देश के सर्वोच माननिय राष्ट्रपटी महुदया तक सभी सबुतों के साथ कई बार कई माध्यमों से शिकायतें की इस पर मैंने शिकायत की पुलिस विभाग ने कहा कि दूसरे विभाग से संपर्ग करें उसके बाद मैंने जब शिकायतें जारी रखी तो मुझे बारा बारा घंटे पुलिस थाने में बैठा कर लवा से तुर्भे फिर तुर्भे पुलिस से डी सीपी कार्याले में मेरे उपर मानसिक दबाओ डाला गया जिसकी वजह से मेरा बीपी हाई हो गया मुझे रात को साड़े ग्यारा बजे को अमानवी ये तरीके से गिरफतार किया गया इस वक्त पुलिस आयुक्त डी सीपी एसीपी छे पी आए आठ से दस सब इंस्पिक्टर पंदरा से सोला हवलदार इतनी पुलिस यंत्रणा सुभा आठ बजे से रात को बारा बजे तक मुझे कलवा पुलिस ठाने पर रोज हाजरी लगाने की सजा दी गई पुलिस ने मुझ पर जो चैप्टर केस दर्ज की है तो उस जगह पर कभी भी बड़ी दुरगटना विद्रोही कृत्य हो जाए तो मुझे ही दोशी ठहराया जाएगा इसलिए जो गैर कानूनी कृत्य लेगे हैं के हो रहे हैं उसे ततकार रोका जाए इसलिए मैंने वापस दी सी पी को मिलने की प्रारधना की तो उल्टा वापस मुझको गैर कानूनी टरीके से गिरफतार किया गया इस गैर कानूनी गिरफतारी के सबूतों के वीडियो और भहिंकर दुरगटना Гरस्त स्थि इसके बाद भी भैंकर परिस्थिती पर ततकाल कारवाई हो और कामगारों में च्छाई हुई देशत को हटाने के लिए समाज तक जन जागरण के माध्यम से पहुँचने के लिए पुलीस विभाग का सहीयोग मिलने की मांग को लेकर मैंने महराष्ट राज्य के मंतरी के लोकशाही दिन पर उपस्तित रहने के लिए कई महीनों तक अनुमती मांगी इस बात को लेकर मैंने आजाद मैदान में अन्शन भी किया ये अन्शन के अनुमती को लेकर कई महीने पत्र देने पड़े इतनी भयानक दुरगटना ग्रस्त परिस्थिती होते हुए भी नोसिल कंपणी में सुरक्षा के इंतजामात को लेकर समाज में नोसिल का नाम खराब ना हो इसके लिए ओध्योगिक सुरक्षा और आरोग्य के सह संचालक ने नोसिल कंपणी से ही पैसे निकाल कर थाने में ओध्योगिक सुरक्षा संभंधी प्रदर्शन का आयोजन किया जिसमें नोसिल कंपणी को सुरक्षा के प्रती प्रत्म स्थान दिया गया प्रोसिक्यूशन बट इस तुवर्ट कम्प्लाइंस आंची असी अपेक्षा अस्ते की लोगाने जास्ती जास्त याचा सर्वतृती चा कम्प्लाइंस करूं आची वर्प्लेशला पूर पने पुरक्षित करावें इसी कारिकरम में महराष्टर राज्य के परियावरण विभाग की सेकरेटरी श्रीमती वलसा नायर और इसमें ठाने जिलादिकारी भी शामिल थे आज भी उधर भयंकर दुरगटनाएं हो रही है उसका संबंदित विभाग में कोई भी लिखित साक्ष नहीं रखा जाता इसका उधारन एक कामगार श्रीपाटिल जी हाई टेंपरेचर रसाइन के द्वारा जलने से बुरी तरह घायल हो गया ये दुरगटना छुपाने के लिए उस जखमी कामगार को कमपनी में ही तीन दिनों तक गैर कानूनी तरीके से रख कर प्राथमिक उपचार केंद्र मे नहीं इलाज चालू रखा गया जब उस कामगार के घर वाले रिष्टेदार कमपनी में मोर्चा लेकर आए उसके बाद उसे बेहद मामुली हॉस्पिटल में भरती करके आधा धूरा इलाज करके उसको डिश्चार्ज कर दिया गया इस बारे में डीसीपी सीनियर पी आई क कई बार शिकायते की गई उन्होंने कारवाई नहीं की इसलिए मैंने वापस नीचे से लेकर अपने देश के सरवोच तक कई बार शिकायते की इतनी समवेदन शील परिस्थिती पर आदेश जारी करने का नाटक करके वे एक दूसरे को उंगली दिखा रहे हैं मंत्राले में लगी आग के बाद भी, मैंने सभी सबूतों के साथ कई बार सभी माध्यमों से शिकायते की तब ही किसी भी कार्यवाही के न हूने पर भी हर मुद्दे के सभी सबूतों के साथ वापस मैं DCP श्री कराड से मिला तो उन्होंने तुर्भे P.I. को मिलने को कहा इसलिए मैंने 31.7.2012 को सीनियर P.I.G. को मिलकर काइदे कानून का जो उलंगन हो रहा है इसके बारे में सभी दस्तावेज, सभी फोटो, वीडियो दिखा कर F.I.R. दर्ज करने की मांग की थी उस पर भी F.I.R. दर्ज नहीं की थी आगए इसलिए राष्ट्रपती महुदय तक लिंक भेज कर F.I.R. दर्ज करने की कई महिनों तक मांग की थी तब ही भी F.I.R. दर्ज नहीं हुए गैर कानूनी कृत्य बंद नहीं हुआ जन जागरिती के लिए अनुमती नहीं दी गई इसलिए डिवलेगर दर्ज नहीं हों अनुमतीक बहुदय प्लस तयचा नहीं पड़े बेकाइदे शबूत्य यह बंद नहीं बन्हें जाबर के एक शाख़ा गुजुरात के दहज गाउं धार तरह में ज्याद के राजनी पिकारण र्गधोर की डियमों को और बstüt नंजर अंदास किया जाता है इससे महा राश्टिट aa के नभी मुंवए में या गुजरात के दहच गाउं में बड़ी दुरगटना अटल है लाखों जान परियावरण हानी आतंकवादी हमला अटल है गटी दुरगटना के जिम्मेदार को बचाने के लिए राजनेता उद्योगपती से मूठी रकम वसूलेंगे दुरगटना पीडितों को दी जान नेता की क्रूर मानसिक्ता आराजकता नहीं तो क्या है क्या इसलिए महात्मा गांधी लोकमान्य तिलक नेता जी सुभाश चंद्रबोस भगत सिंग अश्वाक उल्ला चंद्रशेकर आजाद राम प्रसाद बिस्मिल्ला मंगल पांडे जैसे लाखों शहीदों ने कुरबान देकर भारत को आजाद कराया लोगों के द्वारा लोगों के लिए जो आम आदमी सर्व उपरी है उसे आजादी से जीने का हक मिले इसलिए डॉक्टर बाबा साहिब अम्वेड करजी ने हमें संभीधान दिया आज बिलकुल उल्टा हो रहा है आज उद्ध्योपती के कुम कृत्यों और गैर कानूनी काम को छिपाने के लिए पुलिस और राजनेता मिलकर भरष्टा चार करके मेरी इस लड़ाई को दबाने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं इसलिए इन्होंने कितने पुलिस आयुक था, कितने डी सीपी, कितने सीनियर पी आए, कितने और सारी पुलिस करमचारियों का कीमती वक्त बरबाद किया है कर रहे हैं वह भी पुलिस की संख्या के बारे में अभी अभी ये कड़वा सच सामने आया है उसका उधारन मुंबई की जन संख्या देड करोड है और पुलिस 46,000 है उसमें से 60 प्रतीशत 27,600 पुलिस वी आई पी की सिक्योरिटी के लिए बाकी बचे 40 प्रतीशत पुलिस उसमें से 30 प्रतीशत पुलिस मुझ जैसे अधिकारों की लड़ाई लड़ने वालों को दबाने के लिए इस्तिमान होती है और लगातार जो भरष्टा चार सामने आ रहे हैं उसके खिलाफ आंदोलन करने वालों को दबाने के लिए होती है तो बची हुई 10 प्रतीशत पुलिस देड करोड जनता को क्या सुरक्षा प्रदान कर सकती है इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं यही हाल पूरे देश में है कैसे होगा आम आदमी सुरक्षित श्रीमान अन्ना जी के आंदोलन से देश में एक नई जान फूग दी हमें ये लगने लगा कि अब बदलाव का वक्त आ चुका है ब्रष्टा चार और आरा जक्ता के व्रक्ष को समूल उखार देने का वक्त आ गया है मेरी उमीदों में नई कोपले फूट पड़ी मेरा विश्वास और द्रिड हो गया मुझ में लडने की एक नई उर्जा का संचार हो गया लडाई एक की नहीं पुरे देश की है दुरगटना घटने के बाद सभी माध्यों से आवाज उठता है मेरी लडाई दुरगटना न घटे इसलिए है मैं इस लडाई को सोशल मीडिया के द्वारा पुरे देश में फैलाना चाहता हूँ पेड मीडिया भरष्ट हो चुका है वह भी चंद उद्योगपती राजनेताओं के हाथों की कटपुतली बनकर रह गई है मैं सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों से जन जागन पहला कर सामाजिक दबाव से इस लडाई को अंत तक ले जाना चाहता हूँ ताकि पुलिस, प्रशास और राजनेता अपनी उर्जया और अधिकारों का उप्योग सही तरीके से कर सके उससे आम आद्मे को सुरक्षा मिले ताकि आम आद्मे की बेहन, बेटी उपर बलात्का या हत्या ना हो आतंकवादी हमले होकर हत्या कांढ नहों भोपाल दुरघटना से भी भिषन दूसरी दुरघटना होकर नरसंहार नहों क्रूर मानसिक्ता को समूल उखाड देने को भरष्ट विवस्था परिवर्तन करने को मैं देश की यूवा पिड़ी को आवाहन करता हूं कि इस प्रशिष्ट मार्ग पर जिस तरह चाहे परोक्ष या अपरोक्ष मार्ग से अपना योगडांग दे मेरे आंदोलन के प्रती जो इस डॉक्यमेंटरी में जो दिखाया गया है वह सिर्फ दस प्रतिशत है बचे सभी दस्तावेज, फोटोज, वीडियोज आप www.facebook.com slash जानी या www.facebook.com slash आम आदमी पर उपलब्द किये है क्नाली आपड़एग जो आजाएँ जानी आपसानी या झानी जाज़गवड़ है बच्छानी यावड़गवब्द दस दस्तावेज जा इसो जाभने तक रसे वीडियोगवग़गववडवड़ववड़ोगवड़ाबद दस्तावी जाएवास